राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका अपने चैनल ShivaS monie पर। चलिए आज हम एक रीडिंग करने जा रहे हैं जो करंट सिचुएशन पर होगी, लेकिन होगी ये Timeless. जब भी किसी के सामने ये रीडिंग आएगी तो वो अपनी लाइफ में एक अहम मुद्दों को लेकर, एक अहम निर्णय है ना, चुनाव सिचुएशंस में फंसा होगा कि लाइफ में क्या करना है और क्या नहीं करना। ये एक Timeless रीडिंग होगी क्योंकि ये उसी वक्त किसी के सामने जाएगी जब वो ऐसी सिचुएशन में फंसा होगा जब वो कुछ चीज़ों का चयन नहीं कर पा रहा होगा, लाइफ को अभिशाप की तरह देख रहा होगा और उसको ऐसा लग रहा होगा कि जिंदगी का कोई कुछ समझ ही नहीं आ रही, आगे बढ़े क्या करें, किस तरीके से क्या क्या सिचुएशन, किस तरीके से क्या क्रिएट करें अपनी लाइफ में कि हम इन सारे स्यापों से, मतलब पंगों से बाहर निकल सकें और लाइफ को जी सकें अच्छे तरीके से। किस तरीके से लोग हंसते हैं, मुस्कुराते हैं और मज़े में रहते हैं, क्यों हम फंसे रहते हैं, द्वंद्वों में रहते हैं, दुखी रहते हैं, परेशान रहते हैं, कोई हमें सुख दुख में पूछने वाला नहीं, उस तरीके से हमें कोई प्रेम करने वाला नहीं और अभिशाप सी हो गई है ज़िंदगी और चाहते हैं एक ऐसे कंफर्ट जोन में जाना जहाँ पर सुख हो, प्रेम हो, प्यार हो और ज़िंदगी का वो हर निवारण हो जहाँ पर वो आराम से मनुष्यता को जी सकें। अगर आप भी ऐसी ही प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं, ऐसी ही सिचुएशन में इस वक्त पर खड़े हैं और जम लाइफ का कुछ भी समझ नहीं आ रहा, आगे बढ़े कैसे बढ़े और किस तरीके से बढ़े, और बढ़ना ही है क्योंकि अब ये जो सिचुएशन है वो हैंडल नहीं हो पा रही, अब ये जो लाइफ है हैंडल नहीं हो पा रही, तो हम लाइफ में कुछ आगे बढ़ेंगे और अपनी लाइफ में कुछ अलग करना चाहेंगे। तो क्या करना चाहिए आपको, क्या आगे बढ़ना चाहिए? लाइफ में एक चौराहे पर खड़े हुए हो आप और उस चौराहे में कौन सा रास्ता आपके चुनाव का है, कौन सा वो रास्ता है जहां पर जाकर आपको मंजिल मिलने वाली है, क्योंकि जिस रास्ते पर अभी खड़े हैं उस रास्ते पर तो क्या है, सिर्फ अभिशाप। तो जल्दी से लाइक कर दीजिए ताकि मैं आपकी एनर्जी के अकॉर्डिंग इस रीडिंग को आपसे रेजोनेट करवा सकूं, मतलब एंजल्स से, क्योंकि एंजल्स ये रीडिंग उन्हीं के सामने लेके आने वाले हैं जो ऐसे सिचुएशन में फंसे हुए हैं, चौराहे पर खड़े हुए हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन पीछे आ रहे हैं, लेकिन फिर भी पीछे जाने के बावजूद भी फैसला करने चाहते हैं, लाइफ के उस पैटर्न को पूरी तरह से ख़त्म करना चाहते हैं, मतलब थक गए हैं।
कुछ चाहते हैं लाइफ में मगर कुछ नहीं समझ आ रहा, लेकिन कंफर्ट जोन तो पक्का चाहिए। तो चलिए कीजिए एक, एक जबरदस्त एनर्जी को फ्लो करते हुए लाइक करेंगे आप और मैं आपको दूंगी आपकी लाइफ का सॉल्यूशंस। राइट में आपको क्या करना है अगली लाइफ में हम जानेंगे। अभिशाप बन चुकी लाइफ किस तरीके से वरदान साबित होगी तो जानेंगे हम यूनिवर्स से, जानेंगे हम एंजल से कि आपको कौन सा रास्ता चुनना है और कौन सा नहीं। क्योंकि इस वक्त आप अगर कांटों में, मतलब आप कांटों पर चल रहे हैं, कांटों से ऐसी लाइफ में फंसे हुए हैं, है ना, तो हमारे लिए वो सिचुएशन किस तरीके से हमें सुकून दे सकती है, किस तरीके से हमारी लाइफ में वो सुकून आ सकता है। यस, तो अगर ये सुकून पाना चाहते हैं तो कीजिए लाइक और जानिए अपनी लाइफ का रियलिटी में सच। आपके रिश्तों से परेशान हो, आपकी सिचुएशन से परेशान हो, आपके किसी भी सिचुएशन में फंसे हुए हो और उस सिचुएशन से आगे बढ़ना चाहते हो, तो कौन सा रास्ता चुनना है? क्या ये रास्ता हमें उस मंजिल तक लेकर जाएगा? यस, चलिए हम स्टार्ट करते हैं रीडिंग। तब तक आप आंखें बंद कीजिए और यूनिवर्स से अपने एनर्जी, अपने लिए पूरी राइट गाइडेंस के लिए प्रे कीजिए। ओके, इसे आप महाकाली का संदेश समझ सकते हैं, महाकाल का संदेश समझ सकते हैं, यूनिवर्स का संदेश समझ सकते हैं, या फिर आप एंजल्स, ये सभी लोगों का, ये सभी एक ही हैं। तो आप, आपके लिए ये पवित्र शक्तियों का आपके लिए ये संदेश है। ये जो डाउनलोडिंग, जो ये रीडिंग है, ये आप उन्हीं लोगों के लिए है जो इस वक्त पर एक चौराहे पर खड़े हैं, एक दोराहे पर खड़े हुए हैं और जिंदगी के मसलों में इतने ज़्यादा फंस चुके हैं कि बस बस हो चुकी है और उनको लगता है कि क्या, कैसे, क्या करें। उनको दोराहे पे खड़ खड़े हैं, उन्हें समझ नहीं आ रहा इस रास्ते पर जाना है, इस रास्ते पर जाना है, लेकिन इस, लेकिन उनको लगातार ये समझ आ रही है कि वो अभी उनको कंफर्ट जोन में जाना है और इतनी परेशानियां, इतनी टेंशन में वो घिरे हुए हैं कि रात से दिन कब हो रही है और दिन से रात कब हो रहा है समझ ही नहीं आ रहा, पता ही नहीं चल रहा। पूरी पूरी रात जाग कर निकाल रहे हैं, दिन में भी कोई आराम नहीं है, अंदर अंदर कुछ ना कुछ बना हुआ है कि आगे क्या होगा, कैसे होगा, किस तरह से होगा। सारी चीज़ों पर फोकस करते हुए भी कहीं ना कहीं उनका फोकस हिला हुआ है और लगातार वो परेशान है, सोच नहीं पा रहे हैं कि अब क्या करें, कैसे करें, है ना। तो सुकून की जिंदगी चाहते हैं आप, तो ऐसे में ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि अभी तक जो लोड आपके माइंड पर बना हुआ है, जो मतलब ऐसी सिचुएशन में कि कांटों से भरे हुए रास्ते से चलना अब मुश्किल हो गया है। कांच गिरे हुए हैं और पैर रखकर खून ही ब्लड ही लगातार निकल रहा है। तो अभी हमें कहाँ जाना है? आपको बहुत सारे लोगों को अपनी लाइफ के प्रति कुछ ऐसी सिचुएशंस का सामना करना पड़ रहा है और उन्हें समझ भी आ रहा है कि हमें अब इस रास्ते पर नहीं जाना, उस रास्ते पर जाना है। मतलब कंफर्ट जोन ढूंढ रहे हैं कुछ लोग। तो उनके लिए ईश्वर का ये संदेश है कि अगर आप कंफर्ट जोन ढूंढ रहे हो, इस वक्त पर आपको ऐसा लगता है कि आप परेशान हो, दुखी और टेंस हो और आपको आगे बढ़ना है और आप कुछ फैसले करना चाहते हो, तो सबसे पहली बात यह है कि पहले तो अपना जो भी है ओवरलोड, जो भी आप लगातार सोचते जा रहे हो या आपके अंदर जो चीज़ें बन रही हैं उनसे बाहर निकलिए। आपको अगर ऐसा लग रहा है कि स्पिरिचुअल होने के बावजूद भी, सब कुछ करने के बावजूद भी लाइफ एक अभिशाप की तरह है, हर कोई तो आपको तोड़ जाता है, हर कोई तो आपका दिल दुखा जाता है, हर किसी के लिए अवेलेबल होने के बावजूद भी आपको उस जगह पर कोई दूसरा नहीं रखता है, मतलब लगातार लोग आपका इस्तेमाल करते हैं या फिर लगातार लोग अपनी कहते हैं और आपकी नहीं सुनते हैं। लगातार आपको इस सिचुएशंस का सामना करना पड़ रहा है। अभिशाप जैसी जिंदगी अब नहीं जी जाती। तो, तो अब आपको ऐसा लग रहा है कि मुझे इस लाइफ में नहीं रहना है, मुझे अब अपने लिए कुछ खास चुनाव करना है, मुझे एक कंफर्ट जोन लाइफ जीनी है, एक आम मनुष्य की तरह मुझे जीना है। मनुष्य, हर इंसान को अगर आप देखेंगे तो हर किसी की लाइफ में कुछ ना कुछ है, लेकिन हम दूसरों को देखकर हमेशा ये सोचते हैं कि शायद दूसरे लोग बहुत खुश हैं और हमारे साथ कुछ अलग हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि आप जिस दोराहे पर फंसे हुए हो और जिस कंफर्ट जोन में आप जाना चाहते हो, तो अगर ऐसा है, अब भी आपको ऐसा लग रहा होगा कि वो कंफर्ट जोन है आपका, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जो ओवरलोड आपने खुद पर ले रखा है, लोगों को खुश करने में, लोगों के हिसाब से चलने में, लोगों के साथ चलने में, मतलब हर इंसान की खुशी के चक्कर में खुद को आप खुद विध्वंस करते जा रहे हो। और अब आपको कंफर्ट लाइफ चाहिए और आपने अब सोच लिया है कि अब आप इस रास्ते पर नहीं, इस रास्ते पर जाएंगे। आपको लगता है कि इस रास्ते पर चलने से मुझे ज़्यादा खुशियां मिलेंगी, यहाँ पर मैं आसानी से अपनी लाइफ में प्रोग्रेस कर पाऊंगी या पाऊंगा, है ना, या फिर इस इंसान से मुझे ज़्यादा प्यार मिल पाएगा, मैं उस तरीके से जी पाऊंगी या पाऊंगा जिस तरीके से मैं जीना चाहता हूँ। अगर आप ऐसे सोच रहे हैं तो आपको ईश्वर कहना चाहते हैं कि जिस कंफर्ट जोन में जाने के लिए आप उतावले हैं, आपको नहीं मालूम कि उस कंफर्ट जोन में आपको किस तरीके की प्रताड़ना मिल सकती है, क्या होगा उसमें आपका भविष्य। आपको ऐसा लग रहा है कि जिस सिचुएशन में अभी आप फंसे हुए हो वो सिचुएशन आपको ज्यादा दुख दे रही है, ज्यादा परेशान कर रही है।
जिस कारण से आपके साथ क्या हो रहा है कि आप अब इस सिचुएशन में नहीं रहना चाहते, लेकिन अगर ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि अगर आप जिस सिचुएशन से डर के भाग रहे हो, जिस सिचुएशन का आप सामना नहीं कर पा रहे हो, तो उस सिचुएशन में आप अपने स्वर्गदूतों से, अपने ईश्वर से मदद मांग सकते हैं, उनसे कह सकते हैं अपने मन की बात और पूरे पूर्णता से अंदरूनी अपनी अंतर्दृष्टि पर ध्यान, मतलब अपनी अंतरात्मा से अंतर्दृष्टि पर काम कीजिए, अपनी अंतरात्मा से पूछिए, आपको हर सवाल का जवाब दिया जाएगा। आपको अगर ऐसा लग रहा है कि अभी जिस जिस फैसले को आप आगे बढ़कर आप करना चाहते हैं ताकि आप एक कंफर्ट लाइफ जी सकें, तो अभी आपको उस पर नहीं चलना चाहिए। अभी आपको पेशेंस से अपने पीस को बनाए रखना है। और अगर किसी ऐसे महत्वपूर्ण निर्णय को आप लेना चाहते हो तो आप अभी के लिए रुक जाइए, क्योंकि जिस लाइफ में जाने को, मतलब अभी आपको लग रहा होगा, हो सकता है ये पर्सन के प्रति हो, हो सकता है आपके पर्सन ने आपको बहुत दुख दिए हो, आपको छोड़कर चले गए हो, कुछ भी ऐसी सिचुएशन हुई हो, या फिर ये आपको ऐसा लगता है कि आप बंधे हुए हो, बहुत परेशान हो, दुखी हो, तो आपको अपने पीस को बनाए रखना है। ये अभी उन्हीं लोगों के लिए है जिनको ऐसा लगता है कि आपको अपने पर्सन से आगे बढ़ जाना चाहिए, आपको बहुत सारे दुख मिल रहे हैं, बहुत सारी, ये कोई भी सिचुएशन हो सकती है, कोई भी सिचुएशन हो सकती है। यहाँ पर बात हो रही है कुछ फैसलों की, जहां पर आप अपनी लाइफ के एक जोन को चेंज करना चाहते हो और कंफर्ट जोन में जाना चाहते हो और टफ लाइन को छोड़ना चाहते हो, और आपको यूनिवर्स कह, कह रहे हैं कि बता रहे हैं कि अगर आप उस कंफर्ट जोन को जी भी लोगे, अगर आप उस कंफर्ट जोन पर चले भी जाओगे, तब भी जिस लेसन्स को आपको सीखना है वो और भी ज़्यादा टफ हो जाएंगे, वो और भी ज़्यादा लंबे हो जाएंगे, और भी ज़्यादा टेंशन भरे हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि जिन लेसन्स को सीखने के लिए, जिस जगह पर आपको जाने के लिए बनाया गया है, जिस जगह पर आपको आज नहीं तो कल जाना ही है, उस कंफर्ट जोन से अगर आप कंफर्ट जोन में जाते हो तो लाइफ के बहुत सारे पड़ाव पार नहीं कर पाओगे, लाइफ के बहुत सारे लेसन्स नहीं सीख पाओगे। और इस दुनिया में जो सोल आती है वो कुछ खास सीखने और सिखाने के लिए आती है। इसलिए जिस सिचुएशन में आप फंसा हुआ, बंधा हुआ महसूस कर रहे हो, आपको परेशानी हो रही है और समझ नहीं आ रही है लाइफ को कैसे जिया जाए, कैसे उस उज्जवल भविष्य में जाया जाए जहां पर सुकून और खुशी होती है, तो बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, अपने निर्णय, अपने फैसलों पर अभी रोक लगाइए, क्योंकि जिस कंफर्ट जोन पर आप जाने के लिए उतावले हो चुके हैं और आपको ऐसा लगता है कि यहाँ पर हम, हम जिंदगी जी सकेंगे, या किसी दूसरे पर्सन के साथ आप लाइफ को जी सकेंगे और हमें आगे बढ़ना है। ऐसी बहुत सारी टफ सिचुएशन, तो अभी के लिए रुक जाइए, क्योंकि अभी जिस लेसन्स को सीखने के लिए आपने बहुत सारा काम करना है, क्योंकि जिस रास्ते को आप चुन रहे हो, जिस रास्ते को आप नकारा, नकार के दूसरे रास्ते को चुन रहे हो, उस रास्ते पर वो मंजिल नहीं है आपके लिए, वो और भी लंबा रास्ता है। जन्मों जन्मों तक आपको इसी चीजों में भटकना पड़ जाएगा। लेकिन अगर आप इसी रास्ते पर बने रहते हैं, इसी दुख भरे रास्ते पर बने रहते हैं, कांटों से भरे रास्ते पर, कांटों में ही गुलाब खिलते हैं, ये याद रखिए। इसलिए यूनिवर्स आपसे कहते हैं कि आपने बहुत लड़ाई लड़ ली, आप बहुत आगे आ चुके हो, तो अभी आप अपने फैसलों पर रोक लगाइए, ताकि क्योंकि आने वाले वक्त में वो मंजिल आपको मिलेगी, जरूर हंड्रेड टेन परसेंट मिलेगी और वो जगह पर आप पहुंचोगे जिस जगह पर जाना है। लेकिन बहुत सारे लेसन्स जो आपको सीखने जरूरी हैं, वो चाहे आप कंफर्ट जोन में चले जाओ तब भी सीखने पड़ेंगे, लेकिन वहां पर थोड़े टाइम की खुशियां होंगे, बहुत ज्यादा गम होंगे बाद में। लेकिन यहाँ पर पहले थोड़े से दुख हैं, दर्द बने हुए हैं, लेकिन बाद में जो होगा वो सुख समृद्धि के साथ होगा, खुशियों के साथ होगा। तो इसलिए अगर आपको ऐसा लगता है कि ये सिचुएशन का सामना करना अब आसान नहीं है, बहुत परेशान हूँ, बस हो गई, तो यहाँ पर कोई कुछ नहीं कर सकता। कर सकते हैं सिर्फ आप कर सकते हैं, क्योंकि यूनिवर्स आपसे कहना चाहते हैं कि आप बहुत दूर तक आ चुके हैं और अगर अभी आप वापस मुड़कर दूसरा रास्ता चुनते हो तो क्या होगा, आपको फिर एक डबल ट्रिपल लॉन्ग रास्ते पर जाना पड़ेगा और वहां पर जाकर फिर थोड़े टाइम की खुशियों को पाने के लिए आप बहुत लंबा सफर करने वाले हो। तो इसलिए आपको अभी थोड़ा सा ठहरना है। इस वक्त पर किसी भी तरीके का कोई फैसला करना चाहते हो तो कोई फैसला अभी नहीं लेना। जिस प्रॉब्लम में फंसे हुए महसूस कर रहे हो, जिन कांटों को अपने पैरों में लगा हुआ महसूस कर रहे हो, तो शांत पीस बनाइए और ईश्वर के साथ एक हो जाइए। नहीं समझ आ रहा तो किसी मेंटर से सलाह लीजिए, किसी अपने ऐसे इंसान से सलाह लीजिए, बात कीजिए जो इस जर्नी में, या अगर आप किसी जर्नी में हैं तो इस जर्नी से रिलेटेड जो हो तो उनसे बात कीजिए, या फिर किसी भी तरीके की सिचुएशन में फंसे हुए तो किसी ना किसी ऐसे इंसान से जो उस रास्ते से निकल चुका है उनसे बात कीजिए। जब आप ऐसा करेंगे तो आपको सही मंजिल जरूर मिलेगी, क्योंकि आने वाले वक्त में आप उस सुख समृद्धि को पाने जा रहे हैं जो इस धरती पर सबके लिए सबसे ज्यादा जरूरी होती है, और वो होता है धन, सुख और समृद्धि। जिसके पास नहीं है उसके पास प्यार हो भी तो तब भी कुछ मायने नहीं रखता, क्योंकि यहाँ पर आपको क्या करना है, आप अपने आप में ही संपूर्ण हैं, है ना। तो आप जिस कांटों भरे रास्ते पर चल रहे हैं और असहनीय है, तो अभी थोड़ा सा और सह लीजिए, अपने पीस को बनाए रखें, अपने मेंटर से बात कीजिए या अपने बड़ों से बात कीजिए, जिनसे बात करके आपको हीलिंग मिलती है उनसे बात कीजिए।
और उसके बावजूद अगर नहीं समझ आता तो अपने ईश्वर को बुलाइए। ईश्वर बहुत नजदीक होकर आपको सुन रहे हैं, लगातार सुन रहे हैं। ईश्वर से बात कीजिए, मेडिटेशन में बैठिए, ईश्वर से बात कीजिए। मेडिटेशन में नहीं बैठना है उसके बावजूद भी लगातार कनेक्टिविटी बनाए रखिए और अपने क्वेश्चंस कीजिए अपने अंदर से, क्योंकि हमारे भीतरी तौर पर ही हमारे ईश्वर बसे हुए हैं। जो हमें नहीं समझ आता, नहीं, अपने नजरिए को बदलना है। इस वक्त पर आपको अपने नजरिए को पूरी तरह से बदल देना है। जिन इंसानों को आप इंसान समझकर दुख, मतलब ऐसा सोच रहे हो कि वो लोग आपको दुख दे रहे हैं, आपको परेशान कर रहे हैं या किसी कारण से आप परेशानी में हो, तो इस वक्त पर आपसे कहा जा रहा है कि अपने नजरिए को बदलिए। अपने नजरिए को जब आप बदलेंगे तो अपनी पास्ट की सारी चीजों को भूल जाइए, जो भी दिमाग में अटका हुआ है हर चीज से पीछे हो, हो जाइए, क्योंकि आने वाली लाइफ में आपका रास्ता बहुत छोटा सा रह गया है। इसलिए अपने रास्ते को लंबा ना कीजिए दूसरे फैसलों को लेकर। अभी जिस रास्ते पर चल रहे हैं उसी रास्ते पर चलते रहिए और आने वाले वक्त में आपको वहां पर कुछ खास मिलने जा रहा है। आपकी लाइफ में कुछ खास होने जा रहा है क्योंकि आपके चैप्टर चेंज होने जा रहा है। और अगर इतना लंबा रास्ता आप आगे चलकर और आगे अब क्या कर रहे हो, अगर चेंज कर दोगे तो आपको दोबारा से वही चीजें फिर से झेलनी पड़ेंगी, करनी पड़ेंगी। इसलिए अपने ईश्वर से कनेक्टिविटी बनाइए, उनसे मदद लीजिए। ईश्वर आपके साथ हैं लगातार और वो आपको सुन रहे हैं। भले ही इनविजिबल वो किसी तरीके से आपको उन क्वेश्चंस के आंसर देंगे, लेकिन देंगे, आपको मिलेगा जरूर आंसर, क्योंकि आपके पास, आप उस जगह पर हो, आप मैजिशियन, आपको वो अथॉरिटी दे चुके हैं। आप जैसा सोचोगे, जैसा थॉट्स को लाओगे, जिस जगह पर जैसी आपकी एनर्जी होगी वैसा ही काम करेगा। लेकिन अभी कुछ धमाके हो रहे हैं, परेशानी हो रही है, तो आप सोच रहे होगे कि हमारी एनर्जी तो ऐसी है नहीं। लेकिन अगर कोई भी ऐसा टास्क बना हुआ है तो उसके पीछे का कारण जानिए, शांत रहिए, थोड़ा वक्त और बिताइए, अपने किसी भी फैसले को अभी रियलिटी में मत बदलिए। शांत होके थोड़े टाइम के लिए पीस ऑफ माइंड को आ, अपना पूरी के पूरा फोकस जो है साउंड मेडिटेशन या फिर अपने करियर में, लोगों की हेल्प करने में, जहां पर आपको सुकून मिलता है, उस सुकून का मीनिंग सिर्फ एक ही नहीं होता है, सुकून बहुत सारी चीजों में होता है। आप बाग बगीचे में जाइए, नेचर से मिलिए, लोगों से मिलिए, बात कीजिए, अपने आप को हील कीजिए, ईश्वर के साथ अलाइन कीजिए, क्योंकि आपके पास आने वाली है सुख और समृद्धि जिस इंसान के पास होती है <coughs> इस वक्त पर वही संतुष्ट होता है, वही सुखी होता है। तब तब क्योंकि ये ये लेवल आपको पार करना है, ये सारे लेवल आपको पार करने थे, जिस कारण से ये आपकी ही कहीं ना कहीं बचपन में कहीं पर भी आप पीछे पास्ट में देखें, कभी ना कभी जिस लाइफ का सपना आपने देखा था वो कहीं ना कहीं आपके अंदर किसी एक कोने के अंदर ईश्वर ने सुना सुन लिया था, समझ लिया था क्या चाहते हैं आप, उसी लाइन पर आपको चलने के लिए, उसी सारे लेसन्स को सिखाने के लिए, उसी जगह पर आपको पहुंचाने के लिए आपकी लाइफ में बहुत सारी टफ टफ सिचुएशन आई, लेकिन आप क्योंकि इस चीज़ को समझ नहीं पाए, वो चीज़ें लंबी होती गई होती गई, क्योंकि आपने क्या चाहा, हमेशा कंफर्ट जोन को अपनाना चाहा। तो अगर आप बहुत सारी प्रताड़ना, बहुत सारा दुख, बहुत सारी सिचुएशन झेलनी पड़ रही है रिश्तों में या वैसे भी लाइफ में, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको यकीन करना है, ईश्वर पर भरोसा नहीं छोड़ना कि अभी तक वो वक्त नहीं आया जहां पर मैं कंफर्ट होकर जी सकूं। कंफर्ट जोन बहुत महत्व रखती है हमें खुशी देने के लिए, लेकिन वो क्षण भर के लिए होती है। जो इंसान अपने कर्तव्यों को निभाता हुआ अपनी जिंदगी में आगे बढ़ता रहता है और इस पूरी जिंदगी में कोई भी सो कर जिंदगी नहीं बिताता। इस लाइफ में आपको लगातार कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ करना ही पड़ता है। और हर देखा है बड़े बड़े भक्त, बड़े बड़े राजा महाराजा, यहाँ तक कि मोदी प्रधानमंत्री हैं, उसके बावजूद भी अगर आप उनकी लाइफ में जाकर देखोगे ना तो आपको कहीं सुकून नहीं मिलेगा। तो इसी चीज को कहते हैं लाइफ। अगर आपको अपना कंफर्ट जोन चाहिए तो आपको इसी पथ पर, जिस पथ पर आप जा रहे हैं, स्पिरिचुअलिटी, स्पिरिचुअलिटी से ज्यादा बड़ा सुकून कहीं नहीं है। आपको पैसा चाहिए, प्यार चाहिए, सब लोगों से प्यार चाहिए, अपने प्रेम से प्यार चाहिए, आपकी मनमानी मन से जो इच्छाएं थी उस चीजों को पूरा करना चाहते हो तो पीसफुली बने रहिए। थोड़ा सा झटके, थोड़े से कांटे, थोड़े से ऊंच नीच का मतलब भाई वो पगडंडियां, पथरीले रास्ते लाइफ में जरूर आते हैं, लेकिन जब आप इन्हें पूरी तरह से शांत होकर और ईश्वर पर सरेंडर करके शांत होकर सहते जाते हैं और आगे बढ़ते जाते हैं, तो उन फैसलों की घड़ी भी आती है जब ईश्वर खुद आकर आपका फैसला करते हैं और आपकी लाइफ को उस जगह पर लेकर आते हैं। लेकिन अगर किसी कंफर्ट के कंफर्ट जोन को की वजह से आप उस लाइफ के कुछ मुद्दे, कुछ फैसले करने जा रहे हो तो ठहरिए, रुक जाइए, क्योंकि जिस फैसले को आप करने जा रहे हो वहां पर आपको सुकून नहीं मिलने वाला। इसलिए ईश्वर ने आपके लिए, मुझसे ये संदेश आपके लिए भेजा है कि अभी ऐसा कोई कोई भी ऐसा फैसला नहीं करना है जो कल को जाकर आपको पछतावा हो, आपका रास्ता और भी लंबा कर दिया जाए। इसलिए जितना आप सह चुके हो, जितना आप कर चुके हो, वो बहुत ही ज्यादा कर चुके हो। और ये अगर आपको नहीं दिख रहा, क्योंकि आपको ऐसा लग रहा है कि आ, आपको अभी लग रहा है कि मैं कितनी गंदी लाइफ जी रहा हूँ, कितनी गंदी लाइफ जी रही हूँ, इतना कुछ करने के बावजूद भी मेरे को कोई सुख नहीं मिला। तो जो अभिशाप लग रही है आपको वो जिंदगी अपनी, जो लाइफ आपको अभिशाप के तरीके मतलब महसूस हो रही है, इतना दर्द, इतना दुख, इतनी परेशानियां, उफ, तो अभी वही अभिशाप वरदान में बदलने जा रहा है बहुत जल्द। लेकिन अगर आप अभी पीस ऑफ माइंड के साथ अपने आप को सरेंडर कर देते हो और इस सिचुएशंस को और ईश्वर की रजा समझ लेते हो, सुख समृद्धि का झंडा लहराने जा रहा है आपका नसीब, आपकी किस्मत में अब होगा वो जो खास अभी तक नहीं हुआ था, है ना। तो अभी आपको क्या करना है, आपके लिए संदेश है कि अभी तक जो भी आपके माइंड के अंदर आप किसी फैसले को लेकर बहुत जल्दबाजी मचा रहे हैं, तो अभी कोई फैसला नहीं लेना है, अभी शांत बने रहना है। इस वक्त की यही एनर्जी है आपके लिए। अगर आप चाहते हो कि और ज्यादा लंबा पड़ाव ना पड़े आपके सुखों में और ज्यादा लंबी परेशानियों में आप ना जाएं, तो अभी थोड़े बहुत थोड़े से दिख रहे सुख की तरफ बढ़ने की जरूरत नहीं है। शांत रहिए। हो सकता है कि इस वक्त पर आप डरे हुए हों, भयभीत हों, अपनी लाइफ को लेकर परेशान हो और आपको समझ नहीं आ रहा, बहुत ज्यादा डर चुके हो, तो ईश्वर आपसे कहते हैं कि बहादुर बनिए। जब आप अपने आराम क्षेत्र से, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलते हैं तो विकास तभी होता है लाइफ का, अदरवाइज आपकी लाइफ रुकी रहेगी। रुक मतलब जब आप कंफर्ट जोन से बाहर ही नहीं निकलेंगे, लाइफ के लेसन्स को सीखेंगे ही नहीं, तो लाइफ को कैसे पता चलेगा कि जिंदगी में क्या क्या किस तरीके से होता है। तो आपका आगे बढ़ना इस वक्त पर बहुत जरूरी है। आगे किस जगह पर? विकास की तरफ, उच्च अपने स्वयं की तरफ, अपनी ऊर्जा की तरफ, अपनी आत्मा की तरफ, अपने आप को पहचानना है आपको। आप कहाँ से आए हैं, कहाँ पर आपको जाना है, आपका सही मायने में कंफर्ट जोन क्या है। भले ही कांटे आ रहे हैं, दर्द हो रहा है, भय लग रहा है, डर लग रहा है, जिंदगी को जीना बड़ा मुश्किल लग रहा है, चीखें निकल रही हैं, मार धाड़ हो रही है अपने ही अंदर, लेकिन बहादुर बनिए, हिम्मत रखिए। ये हिम्मत, ये बहादुरी आपकी उस जगह पर काम आने वाली है जहां पर आपको एक, एक लेवल उठाया जाएगा। आपकी लाइफ में विकास, मतलब आपकी लाइफ में एक, अ, वरदान की तरह ईश्वर आपको ये संकट दे रहे हैं। इस वक्त का संकट, इस वक्त का डर आपको आने वाले वक्त में खुद महसूस होगा कि ये आपने कितना बड़ा वरदान आपने ईश्वर से पाया है। वरदान किसे नहीं चाहिए होता है ना। तो आपकी तरफ आ रही है पैसा, new opportunities, new life, life का एक बहुत बड़ा चेंज। वाओ, अगर आपकी जॉब में प्रॉब्लम है, अगर आपके बिजनेस में प्रॉब्लम है, अगर आपने ऐसी बड़ी सारी सिचुएशन का सामना किया है, सरेंडर किया है, तो आपकी होने जा रही है प्रमोशन भी, ठीक है। ये सारा कुछ आपके लिए है, लेकिन इसके लिए क्या करना है, ठहरना है, पीस ऑफ माइंड में रहना है, अभी शांत रहना है। जो भी फैसले हैं अभी सब फैसलों को भूल जाना है, शांत होके बैठ जाना है, ईश्वर को सरेंडर करना है और यकीन रखना है कि अब जो होगा आपकी लाइफ में आपको वरदान मिलने जा रहा है, आपकी तपस्या का फल मिलने जा रहा है, आपकी तपस्या फलित होने जा रही है। भले ही कांटे हैं, दर्द दे रहे हैं, खून ब्लड बह रहा है, लेकिन यकीन रखिए ये कुछ खास होने के लिए हो रहा है। आपके सारे पाप जन्मों जन्मों के धुल रहे हैं, आपके सारे कर्माज जन्मों जन्मों के क्लीन हो रहे हैं। ईश्वर खुद आगे बढ़कर आपका साथ दे रहे हैं, भले ही आपको नहीं दिख रहा, लेकिन ये उन्हीं का ही संदेश है आपके लिए, ताकि घबराए हुए लोग, डरे हुए लोगों को वो कह सकें कि मैं हूं आपके लिए, मुझे सुनना प्रारंभ कीजिए। ओके, आई होप कि ये रीडिंग बहुत सारे लोगों के साथ रेजोनेट की होगी और थोड़ी सी भी रेजोनेट की हुई है की है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिए, ताकि औरों को भी हेल्प मिल सके, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, नेक्स्ट डाउनलोड के साथ, नेक्स्ट एक न्यू ऊर्जा के साथ। मैं आपको सही मायने में, सही वक्त पर, सही फैसला करते हुए और सही तरीके से आगे बढ़ाने के लिए एक मैसेज दे सकूं, ईश्वर का मैसेज, और जो आपको बहुत ज़्यादा यूजफुल भी हो, आपके काम भी आए। आई होप कि आपको इस रीडिंग से बहुत सारी ऐसी सिचुएशन का सामना करने में हिम्मत मिल सकती है जो ईश्वर ने मेरे थ्रू आप तक पहुंचाई है। ठीक है, तो आप बहुत बहादुर हैं, बहुत हिम्मत वाले हैं। इतना कुछ चला तो अभी थोड़ा सा और सही। ठहरिए, समझिए, सुनिए, नजरिया चेंज कीजिए, लाइफ के प्रति नजरिया चेंज कीजिए, अपने प्रति नजरिया चेंज कीजिए, क्योंकि आप एक मैजिशियन हैं। आप खुद कुछ भी घटित कर सकते हैं, आप खुद कुछ भी चाह सकते हैं, आप खुद हर चीज पा सकते हैं। लेकिन बीच बीच में जो ब्रेक आता है ना, दर्द का, दुख का और ना समझी का, वो आता है एक टास्क। फाइनल एग्जाम होते ही रहते हैं, यूनिट एग्जाम होते ही रहते हैं। हमें क्या करना है, उन्हें पार करना है, जीतना है और जीत हासिल करनी है, हमेशा ही जीत हासिल करनी है। ओके, नेक्स्ट रीडिंग में मिलते हैं। Okay, bye, Radhe Radhe.